सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है और हर एक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच से छः सेकंड मिलेंगे, तो आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? बिल्कुल सही, अगर आप ऑप्शन यहाँ पे ए लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तिलियां हैं? तो सभी को पता होना चाहिए और पता भी होगा, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को कब अपनाया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल सही। अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं तो वेरी गुड, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर फोर, ध्वज गीत की रचना किसने की थी? यह भी काफी अच्छा क्वेश्चन है और बिल्कुल सही, अगर आप ऑप्शन यहाँ पे सी लगा रहे हैं तो very good. Question number five, Bharat के राष्ट्रीय गान के रचनाकार हैं? तो बिल्कुल बच्चों को पता होना चाहिए, सबको पता होना चाहिए। यहाँ पे पांचवे का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए ये बहुत ही बेसिक चीज़ें होती हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। और जितने भी आपके फ्रेंड हैं, जितने भी आपके फैमिली मेम्बर हैं, अपने बड़ों को भी दिखाइए, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन होते हैं जिनसे आपकी जनरल नॉलेज भी बढ़ती है। ठीक है, तो शेयर करिएगा अपने हर एक फैमिली मेम्बर को, अपने हर एक फ्रेंड को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? बिल्कुल सही, अगर आप ऑप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, D is the right answer. Question number seven, Vande Mataram Bankim Chandra Chatterjee के किस उपन्यास से लिया गया है? यह भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और सेवन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। तो आशा करता हूं कि आप समझ रहे होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है?
बिल्कुल सही, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन ए लगा रहे हैं तो very good. Question number nine, Bharat का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो ये बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, मुझे भी पता है, बट पता होना चाहिए जिनको नहीं पता है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत का राष्ट्रीय पशु है। अभी आपका कांस्टेबल में, आरपीएफ कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा गया था ये, तो बिल्कुल सही अगर आप ऑप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं। विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन भी अभी आपका पूछा गया था। बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन डी लगा रहे हैं तो वेरी गुड। देखिए अगर टेस्ट पसंद आएगा तो बिल्कुल लाइक करिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलते रहे आपके लिए लगातार इस तरीके की वीडियो लाने के लिए। पृथ्वी दिवस है, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत अच्छे, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड। बारहवें का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है और पता होना चाहिए आपको, ठीक है। तो ये ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा है, इसको भी बताइएगा। बिल्कुल सही, अगर फोर्टीन का राइट आंसर आप ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो very good, right answer B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ग्यारह जुलाई को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन भी अभी आपका पूछा गया था और इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगर आप ए लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, चौदह सितंबर को कौन से दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये भी आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे सिक्सटीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, राजीव गांधी के जन्म दिवस 20 अगस्त को किस रूप में मनाया जाता है? बहुत अच्छे, यहाँ पे सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन अगर आप बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन पे आ जाते हैं। एटीन में बोल रहा है पाँच सितंबर को मनाया जाने वाला शिक्षक दिवस किसके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है?
तो बिल्कुल सही यहाँ पे अगर आप ऑप्शन डी लगा रहे हैं तो very good, right answer option D हो जाएगा। बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 19, विश्व मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं तो very good. Question number 20, विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? बीसवें का बताइएगा। तो बीसवें का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगर आप ए ऑप्शन लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 21, देखिए आंसर कमेंट बॉक्स में बताते रहिए भाई, जो भी आपका चाहे सही है चाहे गलत है। 21, वायु सेना दिवस, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही, अगर आप ऑप्शन यहाँ पे सी लगा रहे हैं तो very good, right answer option C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22, विश्व मधुमेह दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो बहुत अच्छे, यहाँ पे 22 का अगर आप ऑप्शन ए यहाँ पे लगा रहे हैं तो वेरी गुड, राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। Question number 23, N Iqbal music के लेखक हैं। बिल्कुल सही, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। उर्वशी के रचनाकार कौन है? ये क्वेश्चन अभी आपका पूछा गया था एसआई में। क्वेश्चन नंबर 24, और देखिए आधे से ज़्यादा टेस्ट आपका हो चुका है, तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइएगा। 24 को राइट आंसर आपका ऑप्शन सी यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 है, विश्व प्रसिद्ध महाकाव्य कामायनी के रच, रचयिता है। तो बिल्कुल सही है, 25 का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए question number 26, discovery of India किसने लिखा है? तो 26 का यहाँ पे राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं, very good. Question number 27, प्रसिद्ध तिलस्मी उपन्यास चंद्रकांता के लेखक हैं।
तो 27 का बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं तो very good. Question number 28, निम्नलिखित में से कालिदास की रचना कौन सी है? तो बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन यहाँ पे 28 का डी लगा रहे हैं तो ये सभी हैं कालिदास की रचनाएँ। क्वेश्चन नंबर 29, तो 29 है आपका हितोपदेश की रचना किसने की? 29 का राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो very good. Question number 30, निम्नलिखित में से विलियम शेक्सपियर की रचना कौन सी है? तो यहाँ पे 30 का यहाँ पे राइट आंसर आपका बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन यहाँ पे डी लगा रहे हैं तो ये सभी राइट आंसर आपका हो जाएगा। 31, एन एरिया ऑफ डार्कनेस किसकी रचना है? अगर आप ये वीडियो को एक से दो बार देख लेंगे तो रट जाएंगे ये सारे क्वेश्चन। तो आप इस वीडियो को कभी भी टाइम लगेगा दोबारा फिर रिपीट करके देखिएगा तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको बिल्कुल याद मिलेंगे और बहुत सारे बिल्कुल याद हो जाएंगे। और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, टेस्ट एंड में ही आने वाला है। अगर पसंद आ रहा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। 31 का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, तो बहुत अच्छे अगर आपने ए ऑप्शन लगाया था। थर्टी टू, थर्टी टू का आंसर बताइएगा। 32 क्वेश्चन है, द लॉ ऑफ इनहेरिटेंस किसकी कृति है? बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो very good. Question number 33, my name is trade snow the black book जैसी चर्चित पुस्तकों के लेखक हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। 33 का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है। Question number 34, wing of fire किसकी आत्मकथा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है। 34 का राइट आंसर आपका हो जाएगा। मैं आशा करता हूं कि आप बिल्कुल सही आंसर देंगे। ऑप्शन डी जितने बच्चों ने लगाया बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 35, सेशोल की राजधानी कहाँ है? क्वेश्चन नंबर 35, बिल्कुल सही अगर आप ऑप्शन यहाँ पे बी लगा रहे हैं तो very good. Question number thirty six, Tuvalu की राजधानी कहाँ स्थित है? थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन ए लगा रहे हैं, very good. Question number thirty seven, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो ये आपको बताना है, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी गलत हो जाएगा, ठीक है, तो ये आपका सही उत्तर बन जाएगा। ठीक है भाई, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो इनमें भी देखिए एक बार। अभी आप देखिए कैपिटल करेंसी से क्वेश्चंस बन रहे हैं, आरपीएफ एसआई में भी, यूपी पुलिस में भी पूछा गया था और ग्रुप डी में भी पूछा जा सकता है, ओ सॉरी एसएससी जीडी में पूछा जा सकता है। तो ये मतलब आपके बेसिक है चीज़ें जो रिपीट रहती हैं हर एक एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पे थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा C. Question number thirty nine, Switzerland की राजधानी कहाँ है? तो बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो very good. Question number forty, Mogadishu किस देश की राजधानी है? तो बहुत अच्छे यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए दोस्तों आज की वीडियो में थे इतने ही क्वेश्चन और इन सभी क्वेश्चन के आंसर भी मैंने यहाँ पे दे दिए हैं। तो इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं टॉपिक स्टडी के टेलीग्राम चैनल से। आप टेलीग्राम पे जाइएगा, टॉपिक स्टडी सर्च करिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करके आप पढ़ाई कर सकते हैं। आप वीडियो को जितने भी हो सके शेयर करिएगा अपने group, Facebook group, WhatsApp group, अपने फ्रेंड, अपने फैमिली मेम्बर, ताकि ये जो बेसिक चीज़ें हैं उनको भी पता चल सके। ठीक है, कोई भी डाउट रहता है किसी भी तरीके का, आप टेस्ट में चेंजेस चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उस, उसी तरीके से टेस्ट को चेंज कर लूँगा। बाकी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने वीडियो पूरा एंड तक देखा। वीडियो में जो भी आपको अच्छा लगा वो कमेंट कर दीजिएगा, जितने भी आपका स्कोर बना है वो भी कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे आप सभी के कमेंट पढ़ता हूँ और देखता हूँ। वीडियो को देखें, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।